Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आस्तीन काटने का और एक इजी तरीका बताऊंगी, जिस तरीके से आप किसी के लिए भी किसी भी साइज़ के लिए आस्तीन काट सकते हो बहुत ही इजीली। देखिए, बहुत सारे लोगों को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है आस्तीन काटने में, mesurment कैसे लेना है। तो आस्तीन के लिए सबसे पहले आपको जो लेंथ है, लंबाई आपको अपने हिसाब से लेना है। जितना आपका आस्तीन का लंबाई है, लंबाई आपको अपने हिसाब से लेना है। देखिए, मैंने यहाँ से लंबाई सेवन इंच लिया। आपका जितना लंबाई होता है आप उसी हिसाब से लीजिए। आस्तीन का परफेक्ट mesurment बताना बहुत ही मुश्किल है, क्यों क्योंकि आस्तीन का जो लंबाई है वो हर किसी का अलग अलग है, कभी छोटा है कभी ज़्यादा है, इसलिए परफेक्ट mesurment बताना बहुत ही मुश्किल है। तो मैं आपको तरीका समझाऊंगी किस तरीके से आप किसी के लिए भी कर सकते हो। तो लंबाई मैंने लिया, तो लंबाई मैंने यहाँ से ले लिया। उसके बाद यहाँ से भी बराबर आपको मिला लेना है सेवन इंच। फिर इसको पॉइंट लगा देना है। आस्तीन का चौड़ाई कैसे लेना है मेरे हर वीडियो पे मैं लगभग बोलती हूँ। अगर आप मेरे वीडियो को फॉलो किया तो आपको पता चलेगा आस्तीन का चौड़ाई कैसे लेना है, आपको उसी हिसाब से आस्तीन का चौड़ाई लेना है। तो सपोज यहाँ पे मैंने एट लिया, तो जितना आपका आस्तीन का चौड़ाई है आप अपने हिसाब से लीजिएगा। लेने के बाद इसको पहले सीधा कर लेना है इस तरह से। अगर आप टेलरिंग का काम फर्स्ट टाइम सीख रहे हो उसके लिए इस तरह से बॉक्स बनाना बहुत ज़रूरी है। आज जिन लोगों को पहले से आता है उन लोगों को बॉक्स देने का कोई ज़रूरी नहीं है, सिर्फ लंबाई लेना है। लंबाई लेने के बाद ये काट सकते हो। आस्तीन का लंबाई हो गया और चौड़ाई भी हो गया। उसके बाद यहाँ से जो यहाँ से मैं मोहरी रखूँगी यहाँ से, तो यहाँ से जो नीचे की तरफ लेके आती हूँ वो कैसे लेना है। देखिए, जितना आपका आस्तीन का लंबाई होता है यहाँ पे सेवन है, तो जितना आपका आस्तीन का लंबाई होता है उससे लगभग हाफ से ज़्यादा आपको लेना है। इसका हाफ है थ्री पॉइंट फाइव, तो आपको half inch minimum half inch ज़्यादा लेना है। मतलब जितना टोटल लंबाई है उससे थोड़ा सा ज़्यादा लेना है, हाफ से ज़्यादा लेना है। मतलब जितना आस्तीन का लंबाई है उसका हाफ करने के बाद थोड़ा सा ज़्यादा लेना है। इस तरह से लेने से आपका जो आस्तीन का परफेक्ट शेप हो जाता है। आपको ध्यान में रखना है ये जो आस्तीन का लंबाई है, आस्तीन की लंबाई से यहाँ पे छोटा होना है, ये आपको ध्यान में रखना है। अभी ये दोनों पॉइंट को मिलाना है।
ये जो तरीका है ये मिनिमम आप 11 इंच तक ये तरीका यूज़ कर सकते हो। उसके बाद थोड़ा अलग mesurment है, वो मैं दूसरा वीडियो पे समझाऊंगी। तो ये mesurment भी आ गया। उसके बाद यहाँ से जो मैं 2.5 इंच लेती हूँ, हर किसी को थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ से जो मैं 2.5 इंच लेती हूँ वो क्यों लेती हूँ, मैं ये जो 2.5 इंच लेती हूँ ये सिर्फ शेप देने के लिए लेती हूँ और कुछ नहीं। अगर आपको परफेक्ट शेप आता है तो ये जो मैंने 2.5 इंच दिया ये आप बिना शेप से भी आप ये कर सकते हो बहुत ही ईजिली। 2.5 इंच से ये परफेक्ट शेप आता है, इसलिए मैं 2.5 इंच पे देती हूँ। अगर आपको परफेक्ट शेप देना आता है तो ये जो मैंने 2.5 इंच दिया ये आप बिना mesurment से भी कर सकते हो। नॉर्मल नॉर्मली जब मैं आस्तीन काटती हूँ तो मैं सिर्फ लंबाई लेती हूँ, उस बाकी कुछ भी नहीं लेती हूँ। इस तरह से शेप दे देती हूँ। लेकिन जो लोग न्यू है उन लोगों के लिए थोड़ा प्रॉब्लम है, उन लोगों के लिए ऐसे mesurment देना है। उसके बाद देखिए यहाँ से जो शेप देना है, किसी किसी का क्वेश्चन है यहाँ से कितना दूरी पे देना है, उसके लिए देखो मिनिमम आपको 3 इंच दूरी पे, यहाँ पे यहाँ से मिनिमम 2.5 या 3 इंच दूरी पे आपको हाफ इंच या 1.6 ले सकते हो इतना। उसके बाद शेप दीजिए, इस तरह से शेप दे दीजिए, आपका परफेक्ट हो जाएगा। तो ज़रूरी नहीं है आपको mesurment लेके ही देना है। अगर आपको इस तरह से शेप नहीं आता है तो ज़्यादा करके पेपर कट कीजिएगा, देखिएगा धीरे धीरे आपका ये शेप हो जाएगा। अगर आपका परफेक्ट शेप हो जाता है उसके बाद ये कोई भी mesurment लेने का आपको ज़रूरी नहीं है। आपका सिर्फ लंबाई परफेक्ट लेना है, चौड़ाई लेना है और उसके बाद ये यहाँ पे ध्यान में रखना है ये जो लंबाई है लंबाई से थोड़ा छोटा होना है। ये जो पार्ट है, ये जो आर्म होल साइड है, यहाँ पे अगर छोटा नहीं होगा तो पहनने के बाद क्या होगा, ये जो आस्तीन है ऊपर की तरफ ऐसे उठा रहेगा। तो अगर ये छोटा होगा तब ये पहनने के बाद बिल्कुल सीधा बराबर रहेगा, इसलिए यहाँ पे छोटा रहना है, ये आपको ध्यान में रखना है। किसी भी साइज के लिए हो आपको सेम तरीके से करना है। तो मैंने जिस तरीके से बोला आप एक बार सेम तरीके से करके देखिए। लंबाई लीजिए, चौड़ाई लीजिए, उसके बाद यहाँ पे जितना मैंने डाउन किया उसी हिसाब से आप डाउन कीजिए। यहाँ से जो mesurment लेना है वो बिना mesurment से आप एक बार करके देखिए, आपका आस्तीन परफेक्ट होगा। ब्लाउज हो या कुर्ती हो, कुछ भी हो, आपका आस्तीन परफेक्ट होगा। अगर आपके आस्तीन पे कोई भी प्रॉब्लम होता है आप हमें कमेंट करके बोलिए, लेकिन आपको ध्यान में रखना है ये जो मैंने दिया शेप दिया ये ज़्यादा नहीं होना है। या आप चाहो तो हाफ इंच भी दे सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं होना है। ज़्यादा होने से क्या होगा, बैक साइड पे पहनने के बाद यहाँ से थोड़ा सा फुलान होगा, इसलिए ज़्यादा भी नहीं होना है, उतना कम भी नहीं होना है, परफेक्ट देना है आपको। तो ये आपको ध्यान में रखना है और कुछ नहीं। तो मुझे उम्मीद है आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरे आज की वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।